आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न दिया है, एक दशमलव पाँच वोल्ट विद्युत वाहक बल वाले दो एक समान सेल पार्श्व क्रम यानी कि समांतर क्रम में जुड़े हैं, जिन्हें पार्श्व क्रम में जुड़े दो 20 ओम के एक समान प्रतिरोध के साथ में संयोजित किया जाता है, तो सिरों से जोड़ दिया जाता है। परिपथ में जुड़े विभव मापी का माप जो है एक दशमलव दो वोल्ट है, तब प्रत्येक सेल के आंतरिक प्रतिरोध का मान हमें बताना है कितना होगा, और यहाँ पे चार विकल्प हमें ओम में दिया गया है। तो आइए हम लोग इस प्रश्न को हल करते हैं और देखते हैं कि कौन सा विकल्प जो है सही होगा। तो जैसा प्रश्न में बोला गया है, हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे परिपथ एक दशमलव पाँच वोल्ट का एक सेल है और यहाँ पे भी एक दशमलव पाँच वोल्ट का सेल है। मान लेते हैं कि आंतरिक प्रतिरोध आर है, ठीक है, और यहाँ पे भी इसका आंतरिक प्रतिरोध आर है, एक दूसरे से समांतर क्रम में लगे हुए हैं। तो जब भी हम लोग समांतर क्रम में विभव को जोड़ते हैं तो वो हमें उतना ही मिलता है, ठीक है, तो उतना ही मिलता है। तो हम लोग इसके तुल्य एक परिपथ बनाएंगे जिसमें हमारे पास सेल का जो विभव आएगा एक दशमलव पाँच वोल्ट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो इनके आंतरिक प्रतिरोध है वो भी समांतर क्रम में जुड़ेंगे। तो जब भी समांतर क्रम में समान प्रतिरोध जुड़े रहते हैं, ठीक है, तो प्रतिरोध आर डैश जो होगा, तुल्य प्रतिरोध, वह हमारे पास हो जाता है प्रतिरोध आर बटे यहाँ पे जितने यहाँ पे प्रतिरोध जुड़े हैं उसकी संख्या एन, तो ये कितना हो जाएगा आर बटे दो के रूप में दो प्रतिरोध जुड़े हैं तो जो तुल्य प्रतिरोध होगा आर बटे दो के रूप में मिलेगा। तो इस तरह से हमारे पास आंतरिक प्रतिरोध जो है आर बटे दो यहाँ पे आ जाएगा। अब फिर हमें बोला जा रहा है कि 20 ओम के एक समान प्रतिरोधों के साथ में संयोजित है और वो भी समांतर क्रम में है। तो फिर से हम लोग अगर इसी के पद में देखें तो प्रतिरोध आर का मान कितना होगा, आर डैश का, तो ये हो जाएगा 20 ओम बटे दो, यानी कि ये मिल जाएगा हमें 10 ओम। तो इसको हम लोग इस परिपथ के साथ में जोड़ देंगे 10 ओम के रूप में जो तुल्य प्रतिरोध आया, ठीक है। तो इस तरह से हमें परिपथ मिलेगा। अब इस परिपथ में क्या होगा कि यहाँ से आई धारा प्रवाहित हो रही है, जिसके वजह से विभव मापी में हमें एक दशमलव दो वोल्ट का यहाँ पे माप दर्शा रहा है। तो हम लोग को ज्ञात करना रहेगा कि सेल का जो आंतरिक प्रतिरोध है वो कितना होगा। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे विद्युत धारा आई का मान जो है इसको निकालेंगे। तो आई बराबर हमारे पास कितना हो जाएगा, जो सेल का विभव है एक दशमलव पाँच वोल्ट बटे कुल इस परिपथ का प्रतिरोध। तो यहाँ पे आर बटे दो और ये दस ओम जो है श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा दस धन यहाँ पे आंतरिक प्रतिरोध जो कि है आर बटे दो और आर का मान हम लोग को निकालना है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो हम लोग बिंदु ए और बी लिए हैं, ठीक है, वहां पे जो विभव होगा वी ए बी का, उसका मान हम लोग को देखेंगे अगर, तो वी ए बी का मान कितना हो जाएगा, वी ए बी बराबर हो जाएगा इस परिपथ में जो प्रवाहित धारा है आई गुणित यहाँ पे जो प्रतिरोध लगा हुआ है, ठीक है, तो वो कितना हो जाएगा दस वोल्ट, सॉरी दस ओम का हमारे पास प्रतिरोध लगा है, ठीक है। तो ये जो वी ए बी है वो बराबर हो जाएगा हमारे पास इसमें प्रवाहित धारा आई यानी कि ये वाले मान के, तो इस वाले मान को हम लोग यहाँ पर रख देंगे तो कितना हो जाएगा हमारे पास, अगर हम लोग मान देखें तो आई का मान हम लोग यहाँ पे मुख्य रूप से रखेंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास हो जाएगा एक दशमलव पाँच, फिर यहाँ पे गुणित हो जाएगा दस, फिर बटे में यहाँ पे हो जाएगा प्रतिरोध, जो कि होगा आर बटे दो। और ये जो वी ए बी का मान है, यही हमें विभव मापी में मिलेगा, जो कि एक दशमलव दो वोल्ट है, ठीक है? तो ये हमारे पास बराबर हो जाएगा एक दशमलव दो वोल्ट के। अब हम लोग इसको आगे हल करेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, दस धन आर बटे दो को इधर पक्षांतर कर देंगे और यहाँ पे दस का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह बराबर यहाँ पे ये गुणा होगा तो दस इसके साथ में गुणा होगा तो ये हो जाएगा बारह, फिर हमारे पास ये हो जाएगा धन एक दशमलव दो का गुणा आर बटे दो से कर देंगे, ठीक है? तो ये हो जाएगा एक दशमलव दो आर बटे दो के रूप में हमें मान मिलेगा। अब हम लोग इसको आगे हल कर सकते हैं तो हमारे पास यहाँ पे जो बारह है उसको हम लोग इधर पक्षांतर करेंगे तो ये घटेगा तो ये हो जाएगा तीन बराबर एक दशमलव दो आर बटे दो। हमें आर का मान चाहिए, ठीक है? तो आर बराबर हमारे पास कितना हो जाएगा, इसको इधर पक्षांतर करेंगे तो तीन गुणित दो बटे ये हो जाएगा एक दशमलव दो। अब हम लोग इसको आगे हल कर सकते हैं तो देखिए ये हमारे पास हो जाएगा छः, तो ये हो जाएगा छः बटे एक दशमलव दो और इसको हम लोग लिख लेंगे छः बटे बारह गुणित दस की घात यहाँ पे ऋण एक के रूप में। अब ये छः से एक बार में और ये छः से दो बार में, ठीक है? एक बटे दो हमें क्या मिलता है, शून्य दशमलव पाँच मिलता है, तो आर बराबर हो जाएगा शून्य दशमलव पाँच और दस की घात ऋण एक है, ऊपर आएगा तो धनात्मक दस हो जाएगा, यानी कि दस बराबर हो जाएगा धनात्मक एक होगा तो पाँच ओम हमें प्राप्त होगा। तो जो आंतरिक प्रतिरोध है वो कितना हो जाएगा, पाँच ओम हमें, ठीक है, प्रत्येक सेल का। तो इसके अनुसार विकल्प में आएंगे तो ए दिया दो दशमलव पाँच ओम गलत है, बी चार ओम गलत हो जाएगा, सी पाँच ओम बिल्कुल सही है, डी दस ओम गलत हो जाएगा, यानी कि सही विकल्प जो होगा सी विकल्प होगा। धन्यवाद।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।